DJI Ronin RS2 a professional gimbal जिसके ऊपर आप 4.5 kgs तक का पेलोड डाल सकते हो। मतलब आप कोई भी प्रोफेशनल रिग या सेटअप जो आप सोच सकते हो वो इस gimbal पे यूज़ हो सकता है। राइट now जो मैं यूज़ कर रहा हूँ और जो मैंने सैम्पल्स के लिए यूज़ किया that is Canon R five with R F fifteen to thirty five M M F two point eight lens, जो अपने आप में काफ़ी एक अच्छा और हैवी सेटअप है वो सिनेमैटिक या वीडियोज़ के लिए। And talking about this gimbal, जैसे मैंने बोला ये प्रोफेशनल सेटअप है and at the same time बहुत लाइट वेट है and it is something around one point two या वन पॉइंट थ्री के जीज़ का है जब आप बैटरी ग्रिप वगैरह सब लगा लेते हो। सो एनीवेज, इस वीडियो में मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा। रॉनिन आर एस टू मेरे पास ऑलमोस्ट तीन चार महीने से है, because जब लॉकडाउन चल रहा था then I receive this product. DJI ने मुझे ये gimbal भेजा है, but this is not a sponsored video, तो जो मैं अपने व्यू शेयर करूंगा मेरे ऑनेस्ट व्यूज होंगे। Now what if I tell you कि ये जो पूरा gimbal है ये आप इस छोटे से बॉक्स के अंदर डाल सकते हो, विच इन इटसेल्फ मुझे ये चीज़ काफ़ी अच्छा लगा। पहले जो बॉक्स आते थे काफ़ी बड़े होते थे, अभी क्या है कि gimbal को अगर आपको यूज़ करना है, आप प्रोफेशनल शूट के लिए भी जा रहे हो या मे बी अपनी ट्रैवल वीडियोज़ के लिए, एक छोटा सा जब कॉम्पैक्ट बैग रहता है ना तो एक एक और रीज़न आपको मिल जाता है gimbal से शूट करने के लिए। अदरवाइज it's very difficult, या आपको एक बार सोचना पड़ता है, एक नहीं दो बार, कि क्या आपको gimbal कैरी करना चाहिए। But this small box in itself काफ़ी सही चीज़ है, काफ़ी सही बैग है, the quality is good. And talking about the point that I want to mention is कि जो आर एस टू है काफ़ी मॉड्यूलर है। और मॉड्यूलर की अगर हम बात करें, सबसे पहला पॉइंट आता है, अगर मैं यहाँ साइड से इसको अनलॉक करूँ और इस तरह से अगर मैं इस बैटरी ग्रिप को निकाल दूं तो सोचो ये जो अपर पोर्शन है और ये जो बैटरी ग्रिप है अलग हो सकता है और आप इसको अलग-अलग इस छोटे से बैग में स्टोर कर सकते हो। और जब आपको यूज़ करना है इस तरह से इसको लगा के लॉक करके you are ready to go, switch it on और आप gimbal को यूज़ कर सकते हो। और वहाँ पे ही काम आता है इसका एक छोटा सा स्टैंड, अगर मैं इसको यहाँ पे निकाल दूँ सो आप क्या कर सकते हो, आर एस टू के साइड्स में ना अगर मैं रबर ग्रिप यहाँ से हटा दूँ तो दोनों साइड्स में आपको ये माउंट मिलते हैं जहाँ पे आप एक्सटेंशंस लगा सकते हो। और एक्सटेंशन लगाने के बाद आप इस तरह से कुछ ये जो मिनी ट्राइपॉड है इसको आप उस आर्म में लगा के कुछ इस तरह से सूटकेस मोड में यूज़ कर सकते हो। और अगर आप कुछ लो एंगल शॉट शूट करना चाह रहे हो या कुछ इस तरह से आपको लगता है कि आपका जो शूटिंग स्टाइल है वो प्रेशर आपके सिंगल आर्म में बहुत ज़्यादा डालता है, तो इस तरह से आप उसको काफ़ी ज़्यादा ईजी टू यूज़ बना सकते हो। बैलेंसिंग, अब gimbal यूज़ करते टाइम एक सबसे इरिटेटिंग चीज़ क्या रहती है वो है gimbal को बैलेंस करना। बट जब मैंने इस gimbal को यूज़ किया है रियलाइज कि काफ़ी ईजी हो चुका है आर एस टू को बैलेंस करना। और उसका एक सबसे बड़ा रीज़न मुझे लगा and it's a very big improvement. यहाँ पे छोटा सा नॉब दिया गया है माइक्रो एडजस्टमेंट के लिए। तो मान लेते हैं मेरे पास ये पंद्रह पैंतीस लेंस है, कोई भी आपके पास जूम लेंस है जहाँ पे आप हल्का सा एडजस्टमेंट करते हो तो आपको फिर से पूरा बैलेंस करना पड़ता है। तो इस नॉब को एडजस्ट करके आप माइक्रो एडजस्टमेंट करके थोड़ा बहुत ईजिली बैलेंस कर सकते हो। नेक्स्ट, यहाँ पे आपको हर एक्सिस के लिए लॉक मिलता है। अब block is not a new thing, काफ़ी गिम्बल्स में आता है, बट I like जो इसका लॉकिंग स्टाइल है, जो नॉब दिया गया है टू लॉक, वो काफ़ी अच्छा है। स्विचेस तो ईजिली आप उसको लॉक एंड अनलॉक कर सकते हो वाइल बैलेंसिंग। जैसे अभी मैंने इसको लॉक करा हुआ है सारे एक्सिस को, इस तरह से if I wish to carry the gimbal I can do that. अब अगर हम इसके थोड़े फिजिकल फीचर्स की बात करें, सबसे पहले let's talk about the touch screen. So 1.4 inch का जो टच स्क्रीन है, it's very easy to use. जब मैं नेविगेट कर रहा था मुझे कुछ ऐसा नहीं लगा कि कुछ लैग है या मिसेस एज सच नहीं है। So it's very easy. Screen is not that big but still इतनी बड़ी है कि आप ईजिली टच करके चीज़ें और मोड्स को एडजस्ट कर सकते हो। एंड टॉकिंग अबाउट मोड्स, एक काफ़ी बढ़िया इंप्रूवमेंट मुझे लगा। यहाँ पे एक डेडिकेटेड बटन है एम करके, जिससे आप मोड्स डिफाइन कर सकते हो। और ऐसा नहीं है कि कुछ प्रीसेट्स हैं, आप क्या कर सकते हो, लेट्स सपोज अभी मैं बटन प्रेस करूंगा, मैं एम वन पे जाता हूँ। अब एम वन में क्या है, बेसिकली आप एक मोड डेडिकेट कर सकते हो। आप सिंपली यहाँ पे टैप करके you have option such as pan follow, pan tilt follow, F P V, custom में जाके आप खुद एक्सेस को डिफाइन कर सकते हो। एंड then आपके पास 360 और पोर्ट्रेट का भी ऑप्शन है। अब पोर्ट्रेट में क्या है, इस तरह से आपका कैमरा पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन में चले जाता है। और अगर आप इंस्टाग्राम के लिए, यूट्यूब के लिए वर्टिकल, अ, फॉर्मेट में कुछ कंटेंट निकालना चाहते हो, इस gimbal के साथ आप कर सकते हो। सो आपको डेडिकेटेड एल ब्रैकेट यूज़ नहीं करना पड़ेगा, you have that option over here. और आप 360 डिग्री मोड में जाके कुछ इस तरह से, अगर आप वीडियोस में ऐसा कुछ, अ, इफेक्ट लेके आना चाहते हो जहाँ पे कैमरा आपका पूरा 360 डिग्री रोटेट करता है। और इसका मुझे प्रैक्टिकल बेनिफिट क्या लगा कि कई बार क्या होता है, गिम्बल्स के लिए आपको स्मार्टफोन ऐप का काफ़ी यूज़ लेना पड़ता है। ऐप के यूजेस हैं बट आप gimbal से ही काफ़ी चीज़ें मॉडिफाई और एडजस्ट कर सकते हो। Then उसके बाद आगे की तरफ यहाँ पे आपको एक डेडिकेटेड डायल मिलता है और ये मुझे काफ़ी बढ़िया इंप्रूवमेंट लगा। अदरवाइज पहले क्या होता था, साइड में एक नॉब दी जाती थी जिसके लिए आपके दोनों हाथ एंगेज होते थे, एक से आप ग्रिप पकड़ते थे, दूसरे से आप फॉलो या जूम इन जूम आउट को एडजस्ट करते थे। But I like the thing कि यहाँ पे ही सिंगल हैंडेडली आप अपनी फिंगर को यूज़ करके you can adjust the focus, जो भी आप रोल इस, अ, इस व्हील को डेडिकेट करते हो और आप सिंगल हैंडेडली वो चीज़ मैनेज कर सकते हो। Then अगर मैं प्लेट्स की बात करूं, अगेन बहुत बढ़िया इंप्लीमेंटेशन है कि मैनफ्रोटो और आर्का स्विस दोनों आपको यहाँ पे दी गई हैं। सो सबसे पहले आप मैनफ्रोटो वाला प्लेट लगाते हो, then उसके ऊपर आर्का स्विस लगता है। तो अगर जैसे मैं जो अभी ट्राईपॉड यूज़ करता हूँ वीडियोज़ के लिए, वो मैनफ्रोटो माउंट है। सो मैं क्या कर सकता हूँ, डायरेक्टली यहाँ से निकाला, ट्राईपॉड पे लगाया, then वापस gimbal पे लगाया और मेरा कंपेटेबिलिटी बहुत ईजी हो जाता है। तो मुझे बार-बार अपनी जो प्लेट्स हैं उनको चेंज नहीं करना पड़ेगा, which makes it very compatible. और आप multiple, uh, like gimbal to ट्राईपॉड पे स्विच इजीली कर सकते हो। अब इससे पहले कि मैं और कुछ फीचर्स की बात करूं जो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगे, let's talk about the performance. तो अगर हम बात करें स्टेबलाइजेशन की, I really like the stabilization. अब यहाँ पे आप सैम्पल भी देख सकते हो, तो वॉकिंग शॉट है और काफ़ी अच्छी स्पीड पे, और मतलब मैं ग्रास वाले प्लेटफॉर्म पे चल रहा था जहाँ पे अच्छा खासा शेक आ जाता है, स्पेशली जब आप लो एंगल पे थोड़ा शूट करते हो। तो वो एक मुझे अच्छा लगा कि stabilization, the performance is good even when there is a lot of shake happening. हल्का बहुत देखो थोड़ा सा आपको दिखेगा because आप जो भी gimbal यूज़ करो, अगर आप थोड़ा अनइवन सरफेस पे या थोड़ा फास्ट वॉक करते हो, हल्का बहुत शेक आता है जो आप पोस्ट में एडजस्ट कर सकते हो by editing, but otherwise I think straight out of camera the stabilization performance is really good. और हाँ, एक और पॉइंट, जब हम बैलेंसिंग करते हैं ना, नॉर्मली गिम्बल्स में क्या इशू आता है, मतलब मुझे तो आता है, मुझे आपका नहीं पता, जब माइक्रो एडजस्टमेंट हम कर रहे होते हैं ना एक्सिस में, तो बहुत बार हल्का सा कई बार ज़्यादा या कम हो जाता है because of जो स्लाइडिंग मटीरियल रहता है। बट I like कि एक तो ये कार्बन फाइबर बिल्ट है, that's a very plus point. Next point है कि ये टेफ्लॉन कोटिंग की वजह से जो माइनर एडजस्टमेंट है ना, और प्रैक्टिकली मुझे काफ़ी ईजी टू यूज़ लगा। अगर मैं हल्का सा भी लेफ्ट राइट करना चाह रहा हूँ, वहाँ पे मुझे काफ़ी ईज ऑफ यूज़ लगा। अच्छा, अब एक ऐसे फीचर की बात करते हैं, अगर आप प्रो वर्जन लेते हो, जैसे ये जो मैं मॉडल यूज़ कर रहा हूँ, this is the pro version of R S two. साथ में आपको एक इमेज ट्रांसमीटर मिलता है जिसको बोलते हैं रेवन आई। अब रेवन आई सबसे पहली चीज़ बहुत कॉम्पैक्ट है और इस तरह से अगर आप देखोगे आपको शायद दिखेगा भी नहीं, मैंने इस प्लेट के नीचे यहाँ पे माउंट पे लगाया हुआ है। अब ये इमेज ट्रांसमीटर क्या करता है कि आप अगर इसको अटैच करते हो विद राइट केबल्स, आप अपने मोबाइल को यूज़ कर सकते हो वायरलेस ट्रांसमीटर के लिए, और आपके स्मार्टफोन में दिख जाएगा कि आपका एंगल ऑफ व्यू क्या आ रहा है, आपका कैमरा क्या देख रहा है। अब उससे आपको हेल्प क्या मिलती है, अगर आपने gimbal एक एंगल पे लगाया हुआ है, एक पोजीशन पे, तो आप अपने स्मार्टफोन को यूज़ कर सकते हो एज अ डायरेक्टर्स व्यू, और आप देख सकते हो आपके सीन में क्या मूवमेंट हो रहा है। और उससे भी बड़ा बेनिफिट आपको मिलता है अगर आप यूज़ करते हो एक्टिव ट्रैक 3.0। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग पार्ट क्या है, आप एक सब्जेक्ट को सेलेक्ट कर सकते हो और उसके बाद आपका जो gimbal है वो एक्टिवली उसको ट्रैक करेगा, मेकिंग श्योर कि जो आपका मेन सब्जेक्ट है वो आपके फ्रेम में रहे, अगर आपका सब्जेक्ट मूव कर रहा है या gimbal मूव कर रहा है, दोनों केसेस में। और सबसे फन फीचर आपको क्या मिलता है, इस तरह से आप फोर्स मोबाइल फीचर को यूज़ करके, let's suppose मुझे ऐसा कुछ मूवमेंट करना है और मैं ईजिली अपने मोबाइल को यूज़ करके I can do this wirelessly, मुझे फिजिकली भी जॉयस्टिक को यूज़ नहीं करना पड़ेगा और मैं कोई भी angle which I can think of, be it roll axis, pan या टिल्ट, इस तरह से, और मैं डिफाइन कर सकता हूँ मुझे मोशन कितना रखना है। I can do this using my smartphone. And a big thumbs up to DJI ये टेक्नोलॉजी लाने के लिए, because I think ये बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ को एक्सपैंड कर देता है। आप वायरलेसली स्क्रीन देख सकते हो, मॉनिटर कर सकते हो, and you can do the movements using your smartphone. So it's a good step towards कि gimbal में क्या नया किया जा सकता है। DJI is doing that. So that's it from this video.
ऑलमोस्ट जितने फीचर्स मैंने एक्सप्लोर करे हैं, मुझे जो अच्छा लगा वो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। अगर बात करें कुछ माइनस पॉइंट्स की एज सच, देखो मैं ऑनेस्टली बोलूँगा, again I mention this is not a sponsored video, but I think ये gimbal is nearly perfect. मुझे ऐसे कुछ अभी इश्यूज नहीं दिखे। मे बी इन फ्यूचर अगर मैं यूज़ करूँगा और मुझे लगता है कि एक डिटेल्ड रिव्यू बनना चाहिए, I might make that in the future. As of now this looks like a good gimbal to invest in. I know थोड़ा सा कॉस्टली है, बट अगेन जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला था, this is a professional setup. तो अगर आप कमर्शियली शूट करते हो या फिर आपको एक ऐसे gimbal में इन्वेस्ट करना है जो आपको लगता है कि आपकी प्रोफेशनल नीड्स को सेटिस्फाई करना चाहिए, I think R S two is a great option. बाकी आपके क्या व्यूज़ हैं कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। I would love to know your views. I will see in the next video. तब तक take care and keep clicking.